Hello everyone, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, नेशनल सीड्स कॉरपोरेशन लिमिटेड से आईटीआई पास आउट स्टूडेंट के लिए टेक्नीशियन की रिक्वायरमेंट रिलीज कर दिया गया है। वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से कैंडिडेट एलिजिबल होंगे, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, एप्लीकेशन फीस क्या लगने वाला है, संपूर्ण जानकारी आपको बताऊंगा। नोटिफिकेशन पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगा, चेकआउट कर सकते हो। और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को कर लो subscribe, press the bell icon, जिससे आने वाले सभी अपडेट आपको मिल सके। सो गाइस, ये है Official Notice जो जारी किया गया है, ये डायरेक्ट रिक्वायरमेंट है, ईयर 2024। ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट नंबर देख सकते हो, R E C T T slash two slash N S C slash दो हज़ार चौबीस, डेट ऑफ पब्लिशिंग 26 अक्टूबर 2024 और लास्ट डेट ऑनलाइन एप्लीकेशन 30 नवंबर 2024 है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है। ये जो डिपार्टमेंट है भारत सरकार का उपक्रम है, मिनी रत्न कंपनी है, इसका ऑफिस न्यू दिल्ली में है। ये परमानेंट जॉब है, ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर अलग-अलग क्वालिफिकेशन पर अलग-अलग रिक्वायरमेंट है। यहाँ पर आईटीआई स्टूडेंट के लिए बात करेंगे। आईटीआई वालों के लिए टेक्नीशियन का रिक्वायरमेंट है। नंबर ऑफ वैकेंसी 21 है। कैटेगरी वाइज सीटों को मेंशन किया गया है। ट्रेड वाइज देखो, डीजल मैकेनिक्स में 6 पोस्ट, इलेक्ट्रीशियन में 3 पोस्ट, मशीन मैन में 3 पोस्ट, ऑटो इलेक्ट्रीशियन में 3 पोस्ट, वेल्डर में 2 पोस्ट, पीपीओ में 3 पोस्ट और ब्लैक स्मिथ में 1 पोस्ट। और ये जो 14 नंबर पर है ट्रेनी इंजीनियरिंग स्टोर में, इसमें 7 पोस्ट है। इसमें आईटीआई और डिप्लोमा दोनों को मौका दिया गया है। आप केवल एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो देखिएगा, ट्रेनी इंजीनियरिंग स्टोर में इसमें आपको डिप्लोमा अगर आप लोग कर रखे हैं तो आप एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग या मैकेनिकल इंजीनियरिंग विथ 55% मार्क है तो अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आप लोग आईटीआई कर रखा है fitter, diesel mechanics and tractor mechanics with minimum 60% mark और 1 ईयर का ट्रेड अप्रेंटिसशिप होना चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे ट्रेनी टेक्नीशियन में, यहाँ पर आईटीआई पास आउट रहना चाहिए रिलेवेंट ट्रेड से, fitter, electrician, auto electrician, welder, diesel mechanics, tractor mechanics, machine man, blacksmith with minimum 60% mark हो और 1 ईयर का ट्रेड अप्रेंटिसशिप होना चाहिए। ट्रेनिंग पीरियड 1 ईयर का होगा, ये एक्सटेंड भी किया जा सकता है। ये परमानेंट जॉब है। आगे बात करेंगे सैलरी के बारे में। ट्रेनिंग वालों को चौबीस हज़ार छः सौ सोलह रुपये पर मंथ मिलेगा और साथ में अदर अलाउंसेस भी मिलेगा। D H R A salary अच्छी खासी रहने वाली है। एज लिमिट की बात करें तो अपर एज सत्ताईस साल रखा गया है। एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगा। एस सी एस टी को फाइव ईयर, ओ बी सी को थ्री ईयर और पी डब्ल्यू डी को टेन ईयर एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो आप सभी का सी बी टी एग्ज़ाम होगा, इसके बाद स्किल टेस्ट होगा। मैंने पहले ही बताया था, a candidate should applied for only one post, यानी कि एक कैंडिडेट केवल एक ही पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। सीबीटी एग्जाम में नब्बे मिनट का समय मिलेगा, हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा। आप पार्ट वन में यानी ट्रेड से सत्तर क्वेश्चन, पार्ट सेकेंड में नॉन टेक्निकल में तीस क्वेश्चन रहेगा। Aptitude, reasoning, current affair, GK, computer और इंग्लिश से रहेगा। सही आंसर के वन मार्क मिलेगा और गलत होने पर जीरो पॉइंट टू फाइव मार्क यानी वन बाई फोर निगेटिव रहेगा। मिनिमम पैंतीस मार्क लाना होगा क्वालिफाई होने के लिए। ये फॉर्म ऑनलाइन फिलअप करना होगा। Application fees unreserved candidate, E W S, O B C, E ex serviceman के लिए पाँच सौ रुपये plus G S T, S C S T, P W D candidate के लिए कोई फीस पेमेंट नहीं करना है। आप बात करेंगे फॉर्म कब से अप्लाई कर पाएंगे, तो आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट रहेगा और लास्ट डेट तीस नवंबर दो हज़ार चौबीस तक आप अप्लाई कर पाएंगे। और सीबीटी एग्जाम बाईस दिसंबर दो हज़ार चौबीस को एग्जाम हो जाएगा। जो कैंडिडेट एलिजिबल है अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। जय हिंद।